आज की इस वीडियो में हम जानेंगे किस तरह हम Windows 7 में, विंडो 8 में और Windows 10 में या Windows 11 में किस तरह नेटवर्क अडाप्टर को इंस्टॉल कर सकते हैं, यानी कि इसके ड्राइवर को इंस्टॉल कर सकते हैं। चलें वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले माई कंप्यूटर पर राइट क्लिक करें तो एक डायलॉग बॉक्स हमारे पास ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमने फाइंड आउट करना है डिवाइस मैनेजर। तो डिवाइस मैनेजर के ऊपर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो इसकी विंडो हमारे पास ओपन हो जाएगी। हमारे पास यहाँ पर दो मेथड हैं ड्राइवर को इंस्टॉल और अपडेट करने के। सबसे पहले नेटवर्क अडाप्टर पे आएंगे। यहाँ पर आने के बाद जो रे लिंक है या वाईफाई अडाप्टर है इसके ऊपर हम राइट क्लिक करेंगे और अपडेट कर देंगे ड्राइवर को। तो जैसे ही हम इसको अपडेट करेंगे तो हमारे पास इसका जो ड्राइवर है वो download और इंस्टॉल हो जाएगा या अपडेट हो जाएगा। दोनों दोनों ही कंडीशन में जो ड्राइवर है वो इंस्टॉल हो जाएगा। अगर ये इंस्टॉल ना हो पाए तो आप इसे मैनुअली इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके ऊपर राइट क्लिक करें तो जैसे ही आप इस ड्राइवर के ऊपर राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम फाइंड आउट करेंगे डिटेल। डिटेल को फाइंड आउट करने के बाद यहाँ पर अगर हम प्रॉपर्टी में देखें तो एक ड्रॉप डाउन लिस्ट में हम हार्डवेयर आईडीज़ के ऊपर क्लिक करेंगे, यानी कि इसको फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले वाला जो टेक्स्ट है इसको हम कॉपी कर लेंगे। जैसे ही हम इसके टेक्स्ट को कॉपी कर लेंगे तो अब हमने क्या करना है, इसके टेक्स्ट को डेस्कटॉप पर पेस्ट करना है। तो डेस्कटॉप पर पेस्ट कैसे करेंगे, न्यू में आएंगे और यहाँ पर न्यू टेक्स्ट पैड जो है वो ओपन कर लेंगे। जैसे ही इसका टेक्स्ट पैड ओपन होगा यहाँ पर कंट्रोल वी कर दें या पेस्ट कर दें इसको, और यहाँ पर इसको क्लोज़ करेंगे तो सेव की ऑप्शन आएगी, तो इसको सेव कर लेंगे। एक काम तो यहाँ पर हमारा हो गया। इसके बाद हमने क्या करना है, विंडो में आना है। विंडो में आने के बाद अपने ब्राउज़र को ओपन करना है। जो भी आपका ब्राउज़र है उसको ओपन कर लें और यहाँ पर गूगल डॉट कॉम सर्च करें। तो यहाँ पर अब हमने क्या करना है, वो जो टेक्स्ट जो हमने कॉपी किया था यहाँ पर हमने पेस्ट करना है। सबसे पहले हमने एक वेबसाइट लिखनी है ड्राइवर पैक सोल्यूशन। तो ड्राइवर पैक सोल्यूशन को टाइप करने के बाद यहाँ पर ड्राइवर पैक सोल्यूशन जो है इसकी वेबसाइट पर हम क्लिक करेंगे तो इसकी वेबसाइट हमारे पास ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर अब हमने क्या करना है, ड्राइवर सर्च के ऊपर क्लिक करना है। तो हमारे पास एक विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर फाइंड का बटन है, यहाँ पर वो टेक्स्ट जो है पेस्ट कर देना है। जैसे ही हम ये टेक्स्ट पेस्ट कर देंगे तो हमारा काफ़ी काम जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर हम देख सकते हैं फाइंड के बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमें जो हमारा ड्राइवर तो फाइंड आउट तो हो गया है, लेकिन यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हमारे पास जितने भी विंडोज़ के वर्जन हैं सभी के ही ड्राइवर जो है वो हमें फाइंड हो गए हैं। यहाँ से हम उसको जस्ट एक क्लिक करके download कर सकते हैं। तो ये तमाम विंडोज़ के वर्जन हैं।
सिक्सटी फोर बिट में और विंडोज़ इलेवन तमाम यानी कि इस यहाँ पर आपको वर्जन मिल जाएंगे। आप इजीली इसको download कर सकते हैं। जस्ट आपने उसका वर्जन सेलेक्ट करना है और यहाँ से download के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम download के बटन पर क्लिक करेंगे तो हमारी फ़ाइल download हो जाएगी। अगर आप ज़िप फाइल करना चाहते हैं तो ज़िप फाइल भी download हो जाएगी। तो हम सिंपल फर्स्ट लिंक पर क्लिक करेंगे तो हमारी जो फाइल है वो download होना शुरू हो गई है। आप देख सकते हैं इसको। तो जैसे ही ये download हो जाएगी, अब हमने क्या करना है, इसके बाद इसको राइट क्लिक करके ओपन करना है। यहाँ पर मोर के बटन पर क्लिक करेंगे, ओपन फोल्डर करेंगे तो इसका डायलॉग बॉक्स हमारे पास ओपन हो जाएगा। इसको इंस्टॉल करने का बहुत ही आसान सा मेथड है। यहाँ पर रन एज ए एडमिनिस्ट्रेटर पर क्लिक करेंगे इसके ऊपर और नेक्स्ट नेक्स्ट करके इंस्टॉल कर लेंगे।